सो फ्रेंड्स, अभी का जो टॉपिक है उसे कहते हैं tuple as a return value. Extraordinary कुछ भी नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे सिर्फ यही कहा गया है कि मैं अगर एक से ज़्यादा वैल्यू रिटर्न करना चाहूँगा तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट टपल बन जाऊँगा। तो चेक कर लेते हैं कि सही में ऐसा होता है क्या। ओके, सो सपोज यहाँ पे मैंने लिखा ए नाम का वेरिएबल और यहाँ पे लिखा टेन। तो let us check the type of ten, sorry type of a. Okay, तो क्या मिला, वो इंटीजर है। अब मैंने लिखा a is equal to ten comma twenty और एंटर दे दिया। अब चेक कर लेता हूँ type of what, a. Check it out, it is a tuple. Okay, इसका मतलब क्या हो जाता है कि अगर मैंने एक से ज़्यादा वैल्यूज रिटर्न किए तो इसका मतलब जो आउटपुट मिलेगा वो टपल मिलेगा। सो, हम लोग को यहाँ पे डिफाइन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी कि पैरेंथेसिस डालना है या ब्ला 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 डालना है। हम लोगों ने कॉमा से सेपरेट कर दिया, क्या बन गया ये tuple, one and the same. So this way if you write it और this way if you write it, the thing is one and the same. Okay, याद रखना। तो अगर मैंने एक फंक्शन बनाया, फिर एक मेथड बनाया टेस्टिंग नाम का, और उसको बोला कि भाई तुझे क्या करना है, तुझे है ना, मुझे, मैं एक लिस्ट दूंगा तुझे, उस लिस्ट के अंदर से तुझे कुछ चीज़ों को सॉर्ट करना है। तो सॉर्ट करने का लॉजिक लिस्ट के लिए बेटर है ना। तो एक वेरिएबल लेते हैं एक्स, इसके अंदर मैं लिस्ट ही पास करने वाला हूँ, या फिर टपल पास कर दो, what ever you want pass कर दो, कोई फर्क नहीं गिरता। चलो अभी यहाँ पे एक्स के अंदर जो पास करने के बाद में देखते हैं। सबसे पहला चीज़, एक्स के अंदर लिस्ट रहेगा या टपल रहेगा, what ever it may be, मुझे लिस्ट में कन्वर्ट करना है। L is equal to, L I is equal to list, convert कर किसको, एक्स को। क्यों? क्योंकि यार लिस्ट के अंदर है ना एक मेन मज़ेदार चीज़ है। क्या चीज़ है? एक्स को मैं सॉर्ट कर सकता हूँ। क्या कर सकता हूँ? सॉर्ट कर सकता हूँ। यार ये तो मेरे लिए बेस्ट काम हो गया ना। सॉर्ट करने के बाद मुझे मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू चाहिए। क्या चाहिए? मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू। तो सॉर्ट कर दिया तो वन टू टेन सॉर्ट हो जाएगा, मतलब सीक्वेंस में सॉर्ट हो जाएगा। तो जो जीरोथ इंडेक्स के ऊपर वैल्यू रहेगी, एल आई के जीरोथ इंडेक्स के ऊपर जो वैल्यू रहेगी वो क्या रहेगी? I am asking you, L I के जीरोथ इंडेक्स के ऊपर जो वैल्यू मिलने वाली है वो मेरी मिनिमम वैल्यू होगी। और एल आई का लास्ट इंडेक्स, लास्ट इंडेक्स को हम लोग कैसा लिख सकते हैं? Minus one. Okay, last index के ऊपर जो वैल्यू है वो मेरे को क्या मिलेगी? मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रिटर्न कर देता हूँ।
That's it. अभी चलो एक मस्त में लिस्ट बनाते हैं या फिर टप्पल बना लो यार, क्या फ़र्क गिरता है। ये लो आर और I can say T is equals to the tuple, और यहाँ पे लिखता हूँ one comma okay three comma two comma one comma five comma four, that's it. And then मैं टेस्टिंग कॉल करता हूँ, टेस्टिंग टी। तो ये क्या रिटर्न करना चाहिए? वो रिटर्न करना चाहिए कि यार मुझे लिस्ट चाहिए। अब यहाँ पे क्या हो गया, वो बोल रहा है कि यार tuple object has no attribute sort. सही बताया उसने यार, गलती अपना है। मैंने पास किया टपल, एक्स में गया टपल, एक्स को मैंने क्या टाइम पास के लिए लिस्ट में कन्वर्ट किया था, तो यहाँ पे एक्स क्यों लिया मैंने? सॉर्टिंग करना है तो किसके ऊपर करना है? लिस्ट के ऊपर सॉर्टिंग करना है ना, तो गलती अपनी थी। यहाँ पे क्या लिखना चाहिए था? एल आई। ठीक है, चलो done. T is already been created. Let's call this thing again. I got it. This is my minimum and this is my maximum. तो दो चीज़ें हम लोगों ने रिटर्न की यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे बताया क्या कि मेरे को पैरेंथेसिस चाहिए, नहीं, उसने दो वैल्यूज रिटर्न कर दी कॉमा से सेपरेट करके, तो ये क्या बन जाता है बाय डिफॉल्ट? टपल बन जाता है। सिंपल है ना? सेम यहाँ पे थोड़े से चेंजेस है, तुम ही बताओ कि क्या चेंजेस है, क्या किया है यहाँ पे। यहाँ पे मैंने क्या पास किया, एल आई के अंदर मैंने क्या पास किया, एल आई वन, और एल आई वन क्या है? लिस्ट है, बराबर। अब ये लिस्ट गया इसके अंदर और लिस्ट को डायरेक्टली सॉर्ट कर दिया। हम लोग ने क्या किया, हम लोग ने क्या पास किया था उसको, टपल पास किया, तो टपल को उसने लिस्ट में कन्वर्ट किया। कैसे किया, you know the syntax. Okay, then मैंने क्या किया, एल आई को प्रिंट किया, तो ये एल आई जो था ना वो प्रिंट हो गया, तो you will able to see ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है, इसके लिए समझ जाएगा कि ये this is the list. Then मैंने रिटर्न क्या किया, एल आई का जीरोथ इंडेक्स, क्योंकि सॉर्ट करने के बाद जीरोथ इंडेक्स के ऊपर क्या आएगा, मिनिमम। ओके, एंड यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, यहाँ पे सिंटैक्स थोड़ा सा अलग लिखा है ना, जरा बताओ, हेल्प करो मेरे को। अभी len of L I, L I का लेंथ क्या रहेगा, one two three four five, five minus one मतलब क्या हुआ, फोर। तो एल आई का फोर्थ इंडेक्स मतलब क्या हुआ, zero one two three four three, बराबर ना। लेकिन यहाँ पे सॉर्ट हो जाने के बाद ये फाइव यहाँ पे आ जाएगा। ओके, ये फाइव जो है वो यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि ये सॉर्ट हो चुका है। तो लास्ट इंडेक्स के ऊपर क्या मिलेगा मेरे को, फाइव मिलेगा। सिंपल।